हेग काईज मेरे चैनल में आप सभी का सूस्वाधतम है मैंने माई लाइफ एन फैशन से कुर्टा प्लाजोगित की डुपटा से एक परचेस किया था तो उसका रिव्यू में आपके साथ शेयर करने जा रहे हूँ तो देख सकते हैं ये वो ड्रेस है जिसे मैंने माई लाइफ एन फैशन से परचेस किया था दोस्तों उनका एक वेबसाइट है और उनका खुद का एक यूजिव चैनल भी है वो ड्रेस जो है ऑनलाइन सेल करती है आप अगर चाहो तो उनकी वेबसाइट पर जाके परचेस कर रहते हैं और काफी रिजनेबल प्राइस में भी मिल जाते हैं तो यह जो ड्रेस में आपके साथ शेयर करने जा रही हूं यह मुझे 2445 रूपीस में मिला है अगर आप कैश ओन डिलेवी लेते हो तो 80 रूपीस आपको एक्स्टा पेग करने होते हैं तो दोस्तों यह काफी कितने अच्छे से इस पर वर्ट किआ गया है पूरे पे मेरह का वर्ट अधिको मिलार का वर्ट है शुझ गार बेइस कुछ ऐसा अज़ेर पेजार आकारिया है बैक फुरा सिंपल आएगा और नीचे में बॉडर आजाएंगे बॉडर में लेस आजाएंगे लेस के बॉडर आपको मिच आएगे बैक में इसका मुझे सबसे अच्छा स्लीफ लगा है आप देख सकते हैं इसका स्लीफ कितना अच्छा दिया गया है और पूरे sleeve पे भी work है और sleeve जो है बेल sleeve में आप सभी को पता है बेल sleeve अभी trending में चला हुआ है तो ये मुझे काफी प्यारा लगा है यलो और coffee color के combination में है कैमरे में मुझे नहीं पता आपको अच्छा से दिख रहा हो या नहीं दिख रहा हो और इस पे भी mirror लगा हुआ है ये dress मैंने जैसा देखा था website पे मुझे same-to-same बैसी ही मिली है और मुझे ये काफी ज्यादा पसंद आया है और ये इसका plazo है plazo आपको इस test मिलेगा आप देख सकते हैं यहां पे आपको elastic भी मिलेगा और जो cloth material है ये georget में आएगा ये भी georget में आया हुआ है और सभी की lining आपको मिल जाएगी जैसे इसका जो lining के coffee color का देख सकते हैं ये निला हुआ था और इसका जो plazo है ये plazo के अंदर भी lining दिया गया है देख सकते हैं plazo के अंदर ये lining दिया गया है plazo के length 80cm है और plazo पे भी पूरा work को आई गया है अपको दिखाती हूँ plazo पे ये white कीया है plazo पे जो white क किया गया है जब आपको front में मिलेगी back में मिलेगी देख सकते हैं back design दिया गया है देख सकते हैं यहां पर ऐसे lace भी लगाए गया है जो noopy के रहती हैं काफ़ी त्यारा साथ दिजाइन दिया गया है क्लाजों में भी बात करो दोलको तो डुपट्टा भी फूल इदम इंवाइटरी वर्क में आया हुआ है इसे दिजाइन भी काफ़ी प्यारे दिये गये हैं देख सकते हैं पूरे चारों तरफ से ऐसे बॉटर दिया गया है और बॉटर पे भी ऐसे जरी का वर्क रियल मीरर का वर्क और ऐसे मोटी वाले लेस भी लगाए गये हैं फिर इसके बॉटर में नीचे के साइड ऐसे दिया गया है काफी खुबसूरत सा लग रहा है तो ये टुपट्टा भी मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया है टुपट् मैटेरियल में आएगा तो ये था मेरा इस ट्रेस का रिव्यू तोस्तों मुझे ये काफी ज़्यादा पसंद आया है और इसे मैंने सोचा है इप के टाइम में वियर करूँ इसलिए मैं आपको भी वियर करके नहीं दिखाऊंगी तुकि ट्रेस काफी अच्छा है और मुझ है तो ऑसम आउट स्टेंडिंग है अगर हम कहीं और भी जाएंगे तो इतने ही प्राइस में मिलेंगे या इससे ज्यादा भी प्राइस में मिल सकते हैं मुझे ये ट्रेस काफी अच्छा लगा मैं इनका लिंक डिस्रिक्शन टॉक्स में दे दूँ कि आप चाओ तो वहां जाके चेक कर सकते हैं I guess ये out of stock हो चुका होगा फिर्कि मैंने जो इससे purchase किया था तो only one PC बच्चा हुआ था और आप वेबसाइट पर जोगी तो इसली चेक कर सकते हो www.kiddytrends.com तो वहां पर उनकी वेबसाइट आ जाएगे और खाफी अच्छे अच्छे ड्रेस आपको मिल जाएगे तो आज की ये वीडियो आपसो भी को पसंद आई हो तो make sure मेरे चैनल को like share and subscribe करना बेल आइकन पर भी प्रेस करना मिलती हूँ मैं next वीडियो में जब तक के लिए बब पाइ लप्यू